किड्स, आज हम लोग जो रेस्ट पार्ट रह गया है एक्सरसाइज 3.8 का, उसे सॉल्व करना सीखेंगे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग। स्टूडेंट, आपको पता है कि आप लोग कौन सी एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे थे। आप लोग एक्सरसाइज 3.8 सॉल्व कर रहे थे और एक्सरसाइज 3.8 में आप लोगों ने प्रॉब्लम फर्स्ट सॉल्व कर ली है। तो आज आप लोगों को कौन सी एक्सरसाइज सॉल्व करनी है, प्रॉब्लम नंबर सेकेंड सॉल्व करनी है। तो चलिए पहले पढ़ लेते हैं इसमें करना क्या है। Round off the each number to the nearest hundred and estimate the product. Means number को राउंड ऑफ करना है नियरेस्ट हंड्रेड के और उसके बाद उन्हें मल्टीप्लाई करना है। पहले हमें round off nearest hundred find करना है और उसके बाद नंबर को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। तो चलिए फर्स्ट प्रॉब्लम नंबर सेकंड के फर्स्ट पार्ट से स्टार्ट करते हैं। होप सबको दिख रहा होगा क्या राइट है यहाँ पर। यहाँ लिखा हुआ है three hundred seventeen into five hundred twenty three. तो आपको पता है कि जब भी हम लोग राउंड ऑफ फाइंड करते हैं और वो भी nearest ten sorry nearest hundred, then हम लोग टेंस प्लेस की वैल्यू को चेक करते हैं। और कैसे चेक करते हैं, ये चेक करते हैं कि अगर ये वैल्यू फाइव से छोटी हो जाती है, अगर फाइव से ये वैल्यू क्या होती है, छोटी होती है, तो हम कुछ नहीं करते हैं, हम दोनों ही प्लेस पर ज़ीरो राइट कर देते हैं और आगे वाले नंबर को सच एस लिखते हैं, ठीक है। और अगर ये वैल्यू फाइव के इक्वल आ जाती है या फाइव से बड़ी हो जाती है तो हम आगे वाले नंबर में क्या करते हैं, वन प्लस कर देते हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि थ्री हंड्रेड सेवनटीन और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी थ्री दोनों में ही टेंस प्लेस की वैल्यू क्या है, वन, थ्री हंड्रेड सेवनटीन में वन है और फाइव हंड्रेड ट्वेंटी थ्री में टू है। तो दोनों जगह पर क्या है, यहाँ पर वैल्यू छोटी है, फाइव से छोटी है, तो हमें कुछ नहीं करना होगा इनका राउंड ऑफ फाइंड करने के लिए। सिंपल हम लोग वर्क क्या करेंगे, हम सिंपल यहाँ पे दोनों नंबर के प्लेस पर ज़ीरो राइट करेंगे और आगे वाले नंबर को सच एस लिख देंगे। देन इसका राउंड ऑफ क्या हो जाएगा, इसका राउंड ऑफ हो जाएगा थ्री हंड्रेड और बीच में इंटू, और इसका क्या हो जाएगा, जस्ट अ मिनट, और इसका क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा फाइव हंड्रेड, और दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए मल्टीप्लाई करने का एक मैं नया तरीका सिखा रही हूँ आपको। अगर नंबर के पीछे ज़ीरो आ रहे हों तो जितने ज़ीरो यहाँ पर आए हैं और जितने ज़ीरो यहाँ पर आए हैं, आप टोटल ज़ीरो काउंट करके पहले ज़ीरो को राइट कर लेंगे। तो टोटल कितने ज़ीरो हो गए, टोटल फोर ज़ीरो हो गए। अब जो नंबर रेस्ट रह गया है उनको मल्टीप्लाई करेंगे। मीन्स यहाँ पर फाइव को हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे थ्री से, तो फाइव थ्री जा क्या मिल जाएगा, फिफ्टीन, और ये इसका आंसर हो गया। इस तरह से डायरेक्ट मल्टीप्लाई हम लोग कर लेते हैं। होप सबको क्लियर हो रहा हो। चलिए कुछ और प्रॉब्लम भी सॉल्व करते हैं हम लोग। स्टूडेंट ये आपका नेक्स्ट प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नंबर बी। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सेवन हंड्रेड टेन को मल्टीप्लाई करना है सिक्स हंड्रेड सेवेंटी से, ठीक है। तो सेम वर्क करेंगे, पहले हम लोग इनका राउंड ऑफ फाइंड करेंगे एंड इसके बाद हम लोग क्या करने वाले हैं, इन्हें मल्टीप्लाई करने वाले हैं। तो राउंड ऑफ फाइंड करने के लिए हम चेक करेंगे इनकी टेंस प्लेस की वैल्यू को। तो टेंस प्लेस में सेवन हंड्रेड टेन में टेंस प्लेस पर कौन सी वैल्यू आ रही है, वन, मीन्स फाइव से छोटी आ रही है, तो हमें कुछ खास नहीं करना होता है।
साथ में राइट भी करते रहते हैं हम लोग यहाँ पे। सबसे पहले हम लोग राउंड ऑफ़ फाइंड करेंगे इस नंबर का, ठीक है? सेवन हंड्रेड का राउंड ऑफ़ फाइंड करेंगे तो क्या आ जाएगा यहाँ पे? सेवन हंड्रेड टेन का राउंड ऑफ़ आएगा सेवन हंड्रेड। क्यों? क्योंकि यहाँ पर टेंस प्लेस पर सिर्फ़ वन आ रहा था इसलिए। अब हम लोग नेक्स्ट क्या करेंगे? नेक्स्ट हम लोग अब सिक्स हंड्रेड सेवेंटी का राउंड ऑफ़ फाइंड करेंगे। तो सिक्स हंड्रेड सेवेंटी का राउंड ऑफ़ अगर हम जब फाइंड करना स्टार्ट करते हैं तो हम देखते हैं कि टेंस प्लेस पर सेवन आ रहा है जो कि फाइव से ग्रेटर है। और अगर नंबर फाइव से ग्रेटर हो या फाइव के इक्वल हो तो हम आगे वाले नंबर में क्या करते हैं? वन प्लस कर लेते हैं। तो हम लोग सिक्स में वन प्लस करेंगे, देन यहाँ क्या आ जाएगा? सेवन और बाकी पीछे ज़ीरो ज़ीरो राइट कर लेंगे। तो अब इन्हें आप सेम तरीके से मल्टीप्लाई करिए। पहले आप टोटल ज़ीरो यहाँ पे राइट करिए, सेवन से मल्टीप्लाई करिए, देन क्या आता है? सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन और यहाँ पर आप क्या राइट कर देंगे? फोर्टी नाइन। तो इस तरह से ये आपका क्या हो गया? आंसर हो गया। हो सबको क्लियर हो रहा हो। चलिए कुछ और प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं हम लोग इसकी। नेक्स्ट देखिए यहाँ पे प्रॉब्लम नंबर सी एंड यहाँ पर भी सेम प्रोसेस हमें फॉलो करना है। इनका दोनों का ही हम लोग राउंड ऑफ़ फाइंड करेंगे एंड then उन्हें मल्टीप्लाई करेंगे। तो यहाँ पर राउंड ऑफ़ फाइंड करने के लिए आप टेंस प्लेस की वैल्यू चेक करेंगे। ये टू है, फाइव से छोटी है तो हमें कुछ नहीं करना है। आगे वाले नंबर को सच लिखना है और पीछे हमें ज़ीरो लिख देना है। यहाँ पर भी हम टेंस प्लेस की वैल्यू चेक करते हैं जो कि थ्री है और फाइव से छोटी है तो कोई वर्क नहीं होगा। आगे वाला नंबर सच एस लिखेंगे और पीछे हम ज़ीरो ज़ीरो राइट कर देंगे। तो इस तरह से जो आंसर आ जाएगा इसका, पहले हम ज़ीरो राइट कर लेते हैं और फिर नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं। देन ये आपका क्या हो गया, आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया सबको? हो सबको क्लियर हो रहा होगा। तो इस तरह से ये टोटल सोल्यूशन हो गया आपका। मैंने आज क्यों सारे खुद से करके दिखा दी, क्योंकि मैंने देखा था कि जब आप लोग प्रॉब्लम फ़र्स्ट सॉल्व कर रहे थे तो बहुत सारे बच्चे काफ़ी मिस्टेक कर रहे थे। आई थिंक उन्हें समझ नहीं आ रहा होगा कि करना क्या है और कैसे करना है, तो वो डायरेक्ट सिर्फ मल्टीप्लाई कर दे रहे थे, ऊपर पढ़ नहीं रहे थे कि यहाँ पे हमें एस्टिमेटेड प्रोडक्ट फाइंड करना है। स्टूडेंट जब भी कहीं भी एस्टिमेटेड प्रोडक्ट फाइंड करना हो या एस्टिमेटेड सम या फिर वहाँ पे राउंड ऑफ करना होता है, और जिस नंबर का राउंड ऑफ नियरेस्ट बोला होगा उस नंबर का हम लोग राउंड ऑफ नियरेस्ट फाइंड करके फिर मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो अभी स्टूडेंट इस तरह से जो आपको टोटल मैंने बता ही दिया कि प्रॉब्लम सेकंड में मैंने तीनों ही प्रॉब्लम खुद ही आपको सॉल्व करके दिखा दिए, तो आपको ये तीनों ही प्रॉब्लम अपनी कॉपी में राइट करना है। और बस आज की वीडियो में हम लोग इतना ही सॉल्व करते हैं, इतना ही सीखते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग कुछ नया, कुछ नई टॉपिक को स्टार्ट करेंगे, कुछ नया सीखेंगे।